हेलो फ्रेंड्स, मैं एकता आपका अपने चैनल पे स्वागत करती हूँ और आज मैं बहुत ही टेस्टी lauki ka bharta की रेसिपी लेके आई हूँ। तो आप जो लोग लौकी नहीं खाना पसंद करते वो भी उंगलियाँ चाटते रह जाएंगे, क्योंकि ये बहुत ही टेस्टी और बहुत ही डिलीशियस है और इसको बनाना भी बहुत ही आसान है। तो अब जो लौकी नहीं खाना पसंद करते वो आपसे मांग मांग के खाएंगे। तो चलिए बनाते हैं टेस्टी हेल्दी lauki ka bharta. तो सबसे पहले देखिए lauki ka bharta बनाने के लिए यहाँ पर मैंने दो लौकी लिया है और इस लौकी को हम बहुत ही अच्छे से धो के और कट कर लेंगे। तो आपको पता है कि लौकी बहुत ही पौष्टिक होता है और ये देखिए ये लौकी को मैंने इस साइज़ का ऐसे कट कर लिया है और इसको मैंने बहुत ही अच्छे से साफ़ कर लिया था। यहाँ पर देखिए मैंने लहसुन तो मिर्चा लिया है, तीन प्याज लिया है और तीन टमाटर लिया है। और अब देखिए सबसे पहले हमको ये जो लौकी है इसको हमको कुकर में बॉयल करना है। तो यहाँ पर देखिए मैं गैस पर कुकर रख दी हूँ और इसमें आपको कुछ भी नहीं डालना है, तेल वेल कुछ नहीं डालना। तो ये bharta बन रहा है तो इसलिए मुझे लौकी को अच्छे से बॉयल कर लेना है। तो ये देखिए इस तरह से मैं कुकर में सारे लौकी को डाल दूँगी। यहाँ पर ये देखिए इस तरह से मैंने कुकर में लौकी डाल दिया और ये आपको पता है कि लौकी पानी छोड़ता है तो इसलिए मैं यहाँ पर पानी भी नहीं डाल रही हूँ और मैंने नमक डाल दिया है और गैस का फ्लेम मीडियम रख के और हमको एक सीटी आने तक इसको अच्छे से पका लेना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने जो तीन प्याज लिया था इसको कट कर लिया है और अदरक, मिर्चा और लहसुन का मैंने पेस्ट बना लिया है और अब मैं टमाटर का भी पेस्ट बना लूँगी। तो ये टमाटर को मैंने जो तीन टमाटर लिया था इसका भी मैंने पेस्ट बना लिया है। और ये देखिए लौकी आपको दिख रहा होगा काफ़ी पानी छोड़ चुका है। इसको आप निकाल के इसका जूस पी लीजिए और फिर इसके बाद ये देखिए ये पानी काफ़ी मात्रा में बचा है तो इसका मैंने जूस निकाल लिया है और इस लौकी को अच्छे से मैंने ऐसे मैश कर लिया है। तो ये देखिए इस तरह से आपको मैश कर लेना है क्योंकि आपको bharta बनाना है। और इधर देखिए कढ़ाई में मैंने दो चम्मच शुद्ध सरसों का तेल लिया है और अब ये जब तेल गर्म हो जाएगा तब हम इसमें जीरा डालेंगे। बहुत ही टेस्टी bharta बनता है। तो जो लोग नहीं मतलब लौकी का नाम सुन के भागते हैं, लौकी का कलर देख के भागते हैं, वो आपसे मांग मांग के खाएंगे। तो यहाँ पर देखिए जीरा अच्छे से जब भुन जाएगा तब हम यहाँ पर प्याज डालेंगे। और ये देखिए मैंने प्याज डाल दिया है और इसको बहुत ही अच्छे से भुनेंगे। बहुत ही टेस्टी lauki ka bharta बनता है। और ये देखिए मैंने एक मिर्चा तो मैंने पीस लिया था दो, और एक मिर्चे को मैं ऐसे खड़े भी डालूँगी। तो आप चाहें तो यहाँ पर लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। तो देखिए ये प्याज का कलर आपको दिख रहा होगा बहुत ही अच्छे से चेंज हो चुका है।
और ये देखिए, ये प्याज आपको दिख रहा है कि बहुत ही अच्छे से भुन चुका है। तो अब मैं इसमें जो अदरक और लहसुन और मिर्ची का मैंने पेस्ट बनाया है वो मैं इसमें ऐड करूँगी। तो बहुत ही टेस्टी भरता बनता है। तो आप इसको बहुत ही अच्छे से चेक करिए कि इसमें मैंने क्या-क्या डाला है। तो देखिए, ये मैंने अदरक और लहसुन और मिर्ची का पेस्ट डाल दिया है। दो मैंने मिर्चा भी पीस लिया है। तो इन सबको बहुत ही अच्छे से भुनना है। इसमें सारी खूबी है कि आपका ये जो प्याज, अदरक और ये सब बहुत ही अच्छे से भुना रहता है, तभी इसका स्वाद आता है। तो ये सब चीज़ों को आपको ध्यान रखना है कि ये, ये बहुत ही अच्छे से भुना हो। तो ये देखिए, ये कढ़ाई में तेल नीचे से निकलने लगा है, यानी कि ये सब पक चुका है। और अब हम इसमें टमाटर का पेस्ट डाल देंगे। बहुत ही टेस्टी। और मैंने बताया कि जो लोग लौकी के नाम से भागते हैं वो भी आपसे मांग मांग के खाएंगे। तो ये देखिए, ये भी अच्छे से भुन चुका है। और अब हम इसमें मसाले डालेंगे। मसाले में सबसे पहले देखिए मैं यहाँ पर हल्दी डालूँगी और अब मैं इसमें देखिए गरम मसाला डालूँगी। तो यहाँ पर देखिए मैं एक बड़े चम्मच मैंने गरम मसाला डाल दिया है। इसमें बहुत मसाला नहीं पड़ेगा, बस देखिए हल्दी पड़ा है, गरम मसाला पड़ा है और लाल मिर्च। तो ये कश्मीरी लाल मिर्च है, वो मैंने डाल दिया है एक चम्मच, क्योंकि हरे मिर्च को मैंने पीस के लिया था और मैंने नमक पहले भी डाला था, इसलिए मैं नमक बहुत ही कम डालूँगी। तो ये देखिए मैंने नमक डाल दिया है। बस अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो देखिए ये अब इसको मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी और ये जो लौकी का मैंने मतलब मैश करके रखा था उसको मैं डाल दूँगी। तो बस अब इन सबको डाल के फटाफट आपको मिला लेना है। तो बस बहुत ही टेस्टी ये भरता बनता है। वैसे आपने कई चीज़ का भरता खाया होगा, लेकिन आप lauki ka bharta खाइए, बहुत ही टेस्टी बनता है। तो ये देखिए, ये सारे चीज़ अब अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। आपको दिख रहा होगा कि ये देखिए इस तरह से ये परफेक्ट ये lauki ka bharta बनता है। और अब इसको पकने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा, दो से तीन मिनट तक ही लगेगा, क्योंकि ये पहले से लौकी बॉयल है और ये मसाला भी बहुत ही अच्छे से भुन चुका है। तो बस इसको थोड़ा सा आपको सुखा लेना है। तो बस वही अब आप थोड़ा सा गैस का फ्लेम आप मीडियम रख लीजिए, इसमें लो नहीं रखना है। और यहाँ पर मैं कसूरी मेथी डालूँगी। तो ये देखिए मैं कसूरी मेथी डाल रही हूँ और इसको कसूरी मेथी को आपको हाथ से ऐसे मैश करके डाल देना है। तो ये देखिए मैंने कसूरी मेथी डाल दिया है। तो इससे इसका टेस्ट जो है बहुत ही अच्छा आता है। तो इसमें देखिए बहुत ही चीज़ मैंने तामझाम नहीं डाला है, बहुत ही सिंपल तरीके से lauki ka bharta कैसे बनाते हैं वो मैं बता रही हूँ। तो देखिए अब ये लौकी का कलर भी देखिए आपको दिख रहा होगा काफ़ी चेंज हो चुका है, बहुत ही अच्छे से पक चुका है। और अब हम यहाँ पर थोड़ा सा होममेड गरम मसाला डालेंगे। तो जो घर का होममेड गरम मसाला है वो डाल दीजिए लास्ट में, तो इससे इसका फ्लेवर जो है बहुत ही अच्छा आता है। तो बस अब आपको डाल के और गैस का फ्लेम बंद कर देना है। टेस्टी lauki ka bharta रेडी हो चुका है। और अब इसमें मैंने धनिया का पत्ता भी ऐड कर दिया है।
तो ये बहुत ही अच्छे से पक चुका है और अब इसको मैंने देखिए एक प्लेट में निकाल लिया है। टेस्टी और बहुत ही डिलीशियस lauki ka bharta तैयार है। तो जो लोग अब लौकी के नाम पे भागते हैं वो अब आपसे मांग मांग के खाएं। तो ये देखिए मैं आपको निकाल के भी दिखा रही हूँ कि ये बहुत ही डिलीशियस बना है और इसको बनाना भी बहुत ही आसान होता है। तो ये देख के आपको मुंह में पानी आ रहा होगा। तो I hope कि आपको टेस्टी हेल्दी lauki ka bharta ज़रूर पसंद आया होगा। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you friend.